Hello students, drawing class 6, प्रश्न नंबर 7। क ख किरण के क बिंदु पर कोण अ ब स और कोण ज द म के योगफल के समान कोण बनाओ। यहाँ पर ये दो कोण बना रखे हैं अ ब स। आपने एक किरण ब स खींचना है, फिर एक इसी बिंदु से एक किरण और ले लेंगे ब, तो इस प्रकार से एक कोण बनेगा यहाँ। इसी प्रकार नीचे एक किरण द में खींचेंगे, फिर द किरण से एक किरण और खींचेंगे द ज, तो ये दूसरा कोण बनेगा। अब ये दोनों कोणों के योगफल के बराबर क ख किरण के क बिंदु पर हमें इन दोनों के योगफल के बराबर के समान कोण बनाना है। तो हम कैसे करेंगे, पहले हम एक किरण खींचेंगे जिसका नाम रख रहे हैं हम क ख, ये दिया हुआ है क ख किरण के क बिंदु पर। तो इसको हम कैसे ड्रॉ करेंगे, आप इसको देखिएगा ध्यान से, बहुत ही आसान है। ये हमने एक यहाँ किरण ड्रॉ की है, इस किरण का नाम है क। किरण के एक और एरो तीर का निशान होगा क ख। ये क ख एक किरण खींचा है। अब हमें इन दो कोणों के बराबर हमें कोण यहाँ बनाना है। कैसे करेंगे देखिए, यहाँ से हम इस ब बिंदु से एक चाप लेंगे, एक चाप हमने ये लिया, यही सेम चाप यहाँ से लेना है, बहुत ही आसान है इस प्रकार से। तो इन दोनों चापों के नाम है तै ल, इसका नाम है यहाँ तै ल, और जो जद म है इसमें हमें तय है, यहाँ हम कोई भी चाप, हम वही चाप जो जैसे यहाँ हमने तैला लिखा है वही तैला भी आप यहाँ लिख सकते हैं, तैल, सेम चाप है ये दोनों के दोनों। अब हमें यही जो जितना हमने प्रकार में ये त्रिज्या ली हुई है, ये दोनों सेम है, आप देख रहे हैं, यही चाप हमें इस क बिंदु से हमें लेना है। तो देखिएगा कैसे करेंगे, इस चाप को थोड़ा आगे तक बढ़ाएंगे इस प्रकार से, ये, ये एक चाप ले लिया हमने। ये चाप क ख किरण को प बिंदु पर काटता है, ये प बिंदु है। अब हमें क्या करना है इस प बिंदु से, अब जो हमारा कोण है ए बी स है, हमें तैला की लंबाई यहाँ नापनी है, ये कितना है, इसको नापिएगा, ये तल तल के बराबर इस पै से हम एक चाप काटेंगे, ये। अब हमें इसका नाम हम ल की बजाय हम यहाँ है रख रहे हैं, इसको हम चेंज कर रहे हैं। इस बिंदु का नाम है है, क्योंकि ये दोनों चाप सेम हो जाएंगे, जबकि ये सेम नहीं है। तय है। अब दूसरा हमें तय है को नापना है। देखो ये कम है, जो ऊपर वाला था ये कम है, ये ज़्यादा है, तो इसलिए हमने इसका नाम तय है रख दिया, लय काट के है। अब ये देखिएगा आप, ये ये इस प्रकार से तय है के बराबर इस पै से हम ये पै, पै से नहीं, ये नाम आएगा आपका र, यहाँ र बिंदु रखा। अब इस र बिंदु से हमने ये हमने जो पैर काटा है ये तो तय लय के बराबर था, ये तय लय के बराबर, अब है तय है। अब तय है के बराबर हम इस र बिंदु से एक चाप लेंगे ऐसे, इस बिंदु का नाम रखेंगे हम नय, नय। अब इस नए बिंदु को इस क से, क बिंदु से हम इसको मिलाएंगे। देखिएगा, और इसको मिलाएंगे और आगे हम इसको घ तक बढ़ाएंगे, घ तक। तो आप यहां देख रहे हैं कि कोण, यहां हम लिख रहे हैं फिर से, कोण घ क ख बराबर, ये वाला कोण है कोण ए ब स जमा कोण ज द म। इस प्रकार ये वाला कोण इन दो कोणों के योग के समान हो गया। अब आप देखिए अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर पंद्रह। बीच में जो प्रश्न है सात आठ से लेके चौदह तक, ये सभी कोण बनाव वाले प्रश्न हैं। पंद्रह अंश का, पैंतालीस का, तीस का, साठ का, वो हम पहले आपको पिछली वीडियो में समझा चुके हैं। अब देखिए प्रश्न नंबर पंद्रह, क ख रेखाखंड के, यहाँ रेखाखंड पूछा है, क बिंदु पर प्रकार द्वारा लंब उठाओ। तो हम कैसे करेंगे, देखिए रेखाखंड है तो कहीं भी एरो नहीं आएगा इसमें, इस बात का विशेष ध्यान रखना।
ये हमने एक रेखाखंड खींच लिया। रेखाखंड में तीर का निशान नहीं आएगा। इस बिंदु का नाम है क, इस बिंदु का नाम है ख। इसमें पूछा है क बिंदु पर प्रकार द्वारा, क बिंदु पर, ये क बिंदु है, यहाँ पर प्रकार द्वारा लंब उठाओ। लंब का मतलब है 90 अंश का कोण बनाओ। तो 90 अंश का कोण कैसे बनेगा देखिएगा। हम एक चाप लेंगे इस प्रकार से। अब हम इस क बिंदु पर place the point of compass हम कहाँ रखेंगे, क बिंदु पर, और यहाँ से हम एक चाप लगाएंगे इस प्रकार से। आप देख रहे हैं ये, ये जो चाप हमने लगाया है इसमें, इसका नाम रख दिया हमने प, जो क ख को प बिंदु पर काटता है। फिर समान त्रिज्या का, जो त्रिज्या ये क प है, इसी त्रिज्या का हम प पर प्रकार रखेंगे। Place the point of compass at the point प, प बिंदु पर प्रकार की नोक रख के हम एक चाप लगाएंगे सेम रेडियस का, जिसका, जिस बिंदु का नाम होगा ए, इसका नाम हमने रखा यहाँ ए। ऐसे एक चाप और लगाएंगे आगे। हमें 90 अंश के कोण की रचना करनी है, क्योंकि 90 अंश का कोण ही लंब बनाता है, 90 डिग्री का कोण बनाता है। ये आप देख रहे हैं, इसका नाम रख दिया हमने ब, इस बिंदु का नाम है ब। अब हमें ए और ब से, ए और ब से चाहे तो आप इसी त्रिज्या का कर सकते हैं या इसको बढ़ा सकते हैं। हम ऊपर चाप लगाएंगे ऐसे, क्योंकि दोनों जगह से समान त्रिज्या का हमें चाप लगाना है। ये ब बिंदु का है, ये ब बिंदु का हमने यहाँ से लगा दिया, ब से और ऐसे। ये दोनों चाप एक दूसरे को बिंदु मैं पर काटते हैं, मैं। अब आप देख रहे हैं यहाँ जो कैमे है, ये कैमे है, ये लंब है क ख किरण पर। हम कैमे को मिलाएंगे ऐसे, तो ये हमने इसको, हम चाहें तो आगे भी हमने बढ़ा दिया है। तो इस प्रकार मैं क जो लंब है वो क ख किरण, क ख रेखाखंड पर अभिष्ट लंब है। यहाँ हम लिख देते हैं, यहाँ क मैं, क मैं को हमने मिला दिया, क मैं अभिष्ट लंब है।
अभिष्ट लंब है। इसमें हमें लंब उठाना था तो लंब यहाँ से उठा दिया। लंब जो होता है वो 90 डिग्री का होता है। तो आप देख रहे हैं यहाँ ये ठीक 90 अंश का कोण यहाँ बनेगा। तो इस प्रकार से ये दो प्रश्न सात और पंद्रह आपको आज समझाए गए हैं। आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.